अनार के पौधे पर सिर्फ एक बार इस चीज़ को डाल दें, अनार का पौधा फलों से लद जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आज का मेरा टॉपिक है कि अनार के पौधों के जो फूल लगते हैं उन्हें हम टूटने से कैसे बचाएं और सभी फूलों से ढेर सारे फल आएं। इस वीडियो में आज मैं आपको यही तरीका बताने वाली हूँ। वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो लाइक करना ना भूलें और साथ ही साथ Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों कि वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। तो ये अनार का पौधा आप देख रहे हैं दोस्तों, इसके मैंने कम से कम दो एक वीडियो आपके साथ बहुत पहले शेयर किए हैं और अब ठंड का मौसम आते ही मेरे अनार के पौधे में अनार लगना स्टार्ट हो गए हैं। फूल देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही सारे फूल आ रहे हैं और सभी फूलों से इस तरह से फ्रूट बनना स्टार्ट हो गए हैं। तो मैंने अनार के पौधे को बड़े गमले में ही लगाया है, आप ज़मीन में लगाएं, गमले में लगाएं, परंतु गमला थोड़ा सा बड़े साइज का गमला लें तो ज़्यादा अच्छा होगा। बढ़िया फ्रूटिंग स्टार्ट हो गई है, एक भी फूल टूट कर गिरना बंद हो गया है। तो आज मैं आपको बताऊंगी मैं किस तरह से इसकी केयर कर रही हूँ। अनार के पौधे में दोस्तों हम सभी लगा लेते हैं, फूल भी आ जाते हैं, परंतु बहुत ही जल्दी फूल टूटकर गिर जाते हैं। सबसे पहला कारण है पानी कम से कम डालें। ओवर वाटरिंग के कारण हमारे अनार के पौधे में फूल तो लगते हैं, परंतु फूल फल में नहीं बदल पाते हैं और फूल समय से पहले ही टूटकर गिर जाते हैं। पानी कम से कम डालें, खासकर ठंड के मौसम में पाँच से छः दिन के बाद ही आप पानी डालें। गर्मी में अगर बहुत ज़्यादा मिट्टी सूखी लगे तो चार दिन में एक बार पानी डालें। और जैसे ही इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट होती है अनार के पौधे में, तब तो आप बिल्कुल ही पानी डालना बंद कर दें, क्योंकि इस समय यदि मिट्टी गीली होगी दोस्तों तो तुरंत ही इसके जो फूल हैं वह फल में नहीं बदल पाएंगे, टूट कर गिर जाएंगे। चाहे आपने अनार का पौधा कटिंग से लगाया हो, चाहे आपने अनार का पौधा बीजों से लगाया हो, ज़मीन में लगाया हो या गमले में लगाया है, सभी के लिए एक ही रूल है दोस्तों कि पानी कम से कम डालें, समय समय पर गुड़ाई करें। और एक ऐसा फर्टिलाइज़र बताऊंगी दोस्तों जिससे आपका अनार का पौधा फलों से लद जाएगा, ढेर सारे अनार आएंगे। तो मेरा भी ये पौधा बहुत छोटा था, आप देख सकते हैं पतली पतली इसकी जो ब्रांचेस हैं सभी में आपको ये देखिए कितने सारे फल दिख रहे हैं, सब में लगना स्टार्ट हो गए हैं, क्योंकि विंटर सीजन में बहुत ही आसानी से इसमें फल आते हैं। तो चलिए देखते हैं दोस्तों इसके लिए मैंने क्या सीक्रेट लिया है, कौन सा फर्टिलाइज़र आज मैं आपको बताने वाली हूँ। वैसे तो इसमें आप गोबर खाद डालेंगे तो भी ये चल जाएगा ये पौधा, परंतु फिर भी सभी फूलों से फल बने, यही परेशानी होती है दोस्तों कि फल नहीं बन पाता है इसका। इसके लिए सबसे अच्छा फर्टिलाइज़र, इस फर्टिलाइज़र का यूज़ आप बाकी पौधों में भी कर सकते हैं, बाकी के भी सब्जियों के पौधों में डाल सकते हैं। तो इस ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र को बनाने के लिए यहाँ मैंने ली है Sarso Khali, Mustard Cake बोलते हैं दोस्तों। किसी भी गार्डनिंग शॉप में आपको मिल जाएगा, आप ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। मैं ऑनलाइन परचेस की लिंक भी शेयर कर दूंगी, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करें।
तो Sarso Khali ली है। अब आपको इसे क्या करना है दोस्तों, कम से कम आठ दस घंटे पानी में भिगा कर रखना है, बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाती है। या फिर आप चाहें तो इसे खलबत्ते में कूट लें, ग्राइंडिंग जार में डालकर इसका पाउडर भी बना सकते हैं। तो मैंने तो इस तरह से ये Sarso Khali Mustard Cake खरीदा है दोस्तों, टुकड़े वाला खरीदा है, पानी में बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती है। दूसरी चीज़ आपको लेना Epsom Salt. Epsom Salt इसका फुल फॉर्म होता है मैग्नीशियम सल्फेट। हमारे पौधों में मैग्नीशियम की कमी की पूर्ति करता है मैग्नीशियम सल्फेट। और जो पत्तियां पीली पड़ती हैं दोस्तों, आपने देखा होगा ये समस्या सबके साथ रहती है कि अरे हमारी पत्तियां पीली पड़ रही, हरी की जगह पीली हो रही हैं, इसका कारण हमारे पौधों में मैग्नीशियम की कमी। इसलिए आपको इसमें डालना है आधी छोटी चम्मच Epsom Salt मैग्नीशियम सल्फेट, ताकि पत्तियां पीली ना पड़ने पाए और पौधों की मैग्नीशियम की रिक्वायरमेंट पूरी हो जाए। इस तरह से दानेदार आता है दोस्तों Epsom Salt, जैसे हमारा नमक होता है ना रोज के खाने वाला, बिल्कुल वैसा ही दिखने में होता है। और ये जो Sarso Khali दोस्तों, बाकी आप अपने जो पौधे लगाए हैं, अपने टमाटर के, मिर्ची के, जिसके भी लगाए हैं, सब में आप इसे डाल सकते हैं। और यदि आप पौधों में इस तरह से लिक्विड बनाकर डालेंगे दोस्तों, तो इसका असर हमारे पौधों पर जल्दी पड़ता है, तुरंत पड़ता है दोस्तों। जैसे कि हम कोई टॉनिक पीते हैं, कैसे हमारे शरीर में उसका असर तुरंत पड़ता है, बिल्कुल वैसे ही लिक्विड फर्टिलाइज़र जब हम अपने पौधों में डालते हैं, तुरंत ही पौधों की जड़ तक पहुंचते हैं ये फर्टिलाइज़र, ये पोषक तत्व, और तुरंत ही पौधों की ग्रोथ में हमें अंतर महसूस होता है। ग्रोथ भी फास्ट होती है, फ्लावरिंग भी ज़्यादा होती है और फ्रूटिंग भी ज़्यादा होती है। तो थोड़ी बहुत जो Sarso Khali घुल नहीं पाई है दोस्तों, उसे मैंने थोड़ा सा हाथों से मसल दिया ताकि अच्छे से पानी में डिसॉल्व हो जाए। अब आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा सादा पानी मिलाकर थोड़ा सा डाइल्यूट कर सकते हैं। हर महीने डालें अनार के पौधों में, आपका अनार का पौधा फलों से लद जाएगा। आपके पास यदि नहीं तो गोबर खाद भी डाल सकते हैं। इसके अलावा अनार के पौधे की मिट्टी की गुड़ाई जरूर करें, एक से डेढ़ इंच गहरी गुड़ाई जरूर करें। मिट्टी बिल्कुल सूखी रखें दोस्तों, जैसे मैं बार-बार आपको बोल रही हूँ। मिर्च के पौधे में भी हम खूब पानी डालते हैं दोस्तों, हमें लगता है अरे मिट्टी सूख गई पानी डालो, पानी से कुछ नहीं होगा दोस्तों, पानी से फूल टूट कर गिर जाते हैं। इसलिए तो हरी मिर्च के फूल क्यों टूट के गिर जाते हैं, फ्रूटिंग नहीं होती दोस्तों, ओवर वाटरिंग, हमें लगता है अरे हम पानी डालेंगे, बिल्कुल नहीं। तो मिट्टी आपको सूखी रखना है, पाँच से छः दिन में पानी इस तरह से गुड़ाई करें, एक से डेढ़ इंच गहरी गुड़ाई करें। आप देखेंगे ठंड के मौसम में आपका अनार का पौधा बिल्कुल फलों से लद जाएगा। और घर पर ज़रूर लगाएं। वैसे अनार का पौधा लगाना बहुत ही शुभ होता है, बहुत ही अच्छा माना जाता है। और इस फर्टिलाइज़र से आपका पौधा हेल्दी बना रहेगा, अनार भी ज़्यादा आएंगे और साथ ही साथ पौधा भी बहुत अच्छे लंबे समय तक के सर्वाइव करेगा और ढेर फ्रूटिंग करेगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों, कमेंट जरूर करिएगा, इन्फॉर्मेशन आप लोगों को कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक जरूर।